तो दोस्तों, एक और भारतीय कंपनी ने एक ऐसे बिजनेस मॉडल को तैयार किया है जिसके फेल होने की संभावना बिल्कुल ना के बराबर है और ये एक ऐसा बिजनेस है जिसकी डिमांड हमेशा बढ़ती ही रहेगी। और ख़ास बात इस बिज़नेस की ये है कि कंपनी इस बिज़नेस को भारत के साथ साथ अब ग्लोबल मार्केट में उतारने जा रही है, जिसके बाद भारत को लाखों डॉलर का फायदा होने वाला है। सो भारतीय कंपनी के इस बड़े प्रयास के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखेगा। भारत के ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं, आज के समय में इलेक्ट्रिक व्हीकल को पूरी दुनिया बहुत बड़े स्केल पर अपनानी शुरू कर दी है और आज के समय में जितने भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं ज़्यादातर ऑपरेट हो रहे हैं lithium ion batteries पर। तो इससे एक बात क्लियर है कि जिस लेवल पर बैटरीज का इस्तेमाल किया जाएगा उसी लेवल पर बैटरी वेस्ट निकलेगा और बैटरीज में बहुत कीमती धातु जैसे कि lithium, nickel, cobalt उपलब्ध होते हैं, लेकिन इनको रिसाइकल करने वाली बहुत गिनी चुनी कंपनियां हैं ग्लोबल लेवल पर काम कर रही हैं। और अब भारत के Uttar Pradesh based company Attero recycling इस बिजनेस को बढ़ाने जा रही है, जहां पर कंपनी फाइनेंशियल ईयर 2027 तक लगभग एक बिलियन यूएस डॉलर का निवेश करके अपने इस रिसाइकल बिजनेस को ग्लोबली एक्सपेंड करने जा रही है, जहां पर कुछ गिने चुने कंट्रीज को भी शामिल किया गया है, जिसमें शामिल हैं अमेरिका, Europe, Indonesia, जहां पर कंपनी ने अपनी वैश्विक रणनीति के तहत एक बिलियन डॉलर का निवेश करके लगभग तीन लाख मिलियन टन से भी ज्यादा बैटरीज को रिसाइकल किया जाएगा। कंपनी द्वारा रिसाइकल किए गए बैटरीज में manganese, cobalt, lithium iron phosphate, lithium manganese oxide, lithium cobalt oxide जैसी महत्वपूर्ण धातुओं को निकाला जाता है और cobalt, nickel, lithium, graphite, manganese इन सभी को रिसाइकल करने का काम किया जाता है। कंपनी के पास Roorkee और Uttarakhand में अपनी यूनिट्स हैं जहां पर इस रिसाइकलिंग के प्रोसेस को बड़े स्केल पर किया जाता है और कंपनी का दावा है कि 98% से भी ज़्यादा कंपनी इन बैटरी से मटेरियल्स की रिकवरी आसानी से कर लेती है। एंड कंपनी का ओवरऑल टारगेट है कि भारत के साथ साथ दुनिया को क्लीन बनाया जाए ताकि कार्बन एमिशन को रोका जा सके। एंड थोड़ी सी डिटेल्स की बात की जाए तो Attero Recycling 2025 तक अपनी यूनिट के अंदर लगभग एक लाख पचास हज़ार मैट्रिक टन बैटरीज को रिसाइकल करेगी, जिसके लिए कंपनी 500 मिलियन की इन्वेस्टमेंट करने वाली है। वहीं कंपनी पोलैंड में अपनी यूनिट के अंदर 2022 तक प्रोडक्शन को शुरू कर देगी, जबकि USA में 2023 तक और Indonesia में 2024 तक अपनी यूनिट को शुरू करने वाली है। एंड कंपनी का फाइनल फिगर की बात की जाए तो 2030 तक company 2.5 metric ton lithium ion batteries के रिसाइकलिंग प्रोसेस को अचीव कर लेगी, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है और इससे बहुत सारी ज़रूरी धातुएं आसानी से निकाली जा सकेंगी, जिनका पुनः इस्तेमाल करके बैटरीज को मैन्युफैक्चर करने में किया जाएगा। सो भारतीय कंपनी के इस बड़े मॉडल के बारे में आपकी क्या राय है, जो भारत ही नहीं बल्कि अब दुनिया भर में काम करेगा, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।